ତ ଓଡ଼ିଶାରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଲିଜେଣ୍ଡସ୍ ଲିଗ୍ କ୍ରିକେଟ ଆଉ ଲିଜେଣ୍ଡ ମାନେ ବି ଓଡ଼ିଶାରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଖେଳ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଲୋକଙ୍କ ଭିତରେ ଭରପୁର ଉତ୍ସାହ ରହିଛି। ଆଉ ଜଣେ ଲିଜେଣ୍ଡସ୍ ଆମ ସହିତ ଆଜି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି Parvinder Awana। ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ପୂର୍ବତନ ଭାରତୀୟ ଦ୍ରୁତ ବୋଲର ଏବଂ ଆଇପିଏଲ୍ରେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ବୋଲିଂର ବହୁତ ଫ୍ୟାନ୍ ଦିୱାନା ବି ଥିଲେ। ଆମ ସହିତ Parvinder ଅଛନ୍ତି। पहले तो बहुत शुक्रिया, बधाई कि ये दोबारा से एक नई इनिंग्स की शुरुआत हुई है। ये अभी चार साल हो गया है आपको रिटायरमेंट अनाउंस किए हुए। ये दिमाग में था कि फिर दोबारा से कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने को मिलेगा, ऐसे कुछ लीग्स होंगे या फिर फिर से वही जोश होश के साथ फिर से मैं मैदान में जाऊंगा और खेलूंगा?
आ, शुक्रिया करना चाहूँगा एल एल सी टी का, जिन्होंने ये टूर्नामेंट आयोजित किया है। जो पुराने जो रिटायरमेंट ले चुके हैं प्लेयर, उनको मौका मिल रहा है दोबारा खेलने का। क्रिकेट कभी ख़त्म नहीं होती है, आपकी उम्र बढ़ती चली जाती है, पर जब आपने स्टार्टिंग की थी क्रिकेट, वही मन और वही सोच रहती है हमेशा क्रिकेटर की। तो शुरू में थोड़ा बॉडी स्लो हो जाता है, पर माइंड सेट वही रहता है। तो बधाई देना चाहूँगा मैं एल एल सी टी को और हम जैसे प्लेयरों को जो मौका मिल रहा है वापसी। हाँ, सोचा तो था खेलना कि और ज़्यादा खेलूँ, पर मैं कोचिंग लाइन में आया, आ गया था। अभी मैं दिल्ली में बॉलिंग कोच था पिछले लास्ट ईयर।
तो जब इस इस बात की ऐलान हुई कि एलएलसी जैसा कोई एक लीग होगा और उसमें आपके पास पहुँचे पूरा जो टीम था एलएलसी का कि आपको हम सोच रहे हैं कि आप आइए हमारे साथ जुड़िए और खेलिए, तब जो वो वो मोमेंट था कैसा लगा? मतलब आपको लगा कि ये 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 तो मैं चाहता था कि मैं फिर से उतरूं?
बिल्कुल, मैं बड़ा उत्साहित था क्योंकि आपकी क्रिकेट कभी ख़त्म नहीं होती है। और जब मेरे को पता चला कि ऐसे इस तरीके से लीग स्टार्ट हो रही है तो मैंने ड्राफ्ट में अपना नाम भेजा। और जब मेरा ड्राफ्ट में नाम आया तो मैं, मेरे को वही फील थी जब मैं कभी 2012 में आईपीएल के लिए चुना गया था, मैं रणजी ट्रॉफी में परफॉर्मेंस कर रहा था, तो विक्रम राठौर सर ने मेरे को बोला कि आप के लिए हम बातें कर रहे हैं और दो तीन फ्रेंचाइजी और बोल रही थी। और आप फाइनली जब पंजाब के लिए मैं पिक हो गया था तो बड़ा उत्साहित हुआ था। वही मोमेंट मेरे को 2012 और 2022, 10 साल बाद भी वही मोमेंट, मतलब वही फील थी मेरे अंदर।
लेकिन एक वो भी चैलेंज भी होता है एक फास्ट बॉलर के लिए खास करके, क्योंकि थ्रू आउट फिर कैरियर में इतना स्ट्रगल और फास्ट बॉलर के लिए तो और भी स्ट्रगल बढ़ जाता है प्रैक्टिस और प्रिपरेशन को लेके। कितने आप मेंटली तैयार थे इस बात के लिए कि मैं फिर से जाऊंगा और उसी इंटेंसिटी के साथ खेलूंगा?
दिल्ली के लिए मैंने 16-17 तक मैंने मैचेस खेले हैं, मैंने डोमेस्टिक खेली है। उसके बाद मेरे को चिकनगुनिया हो गया था तो मैंने एक साल रेस्ट किया और फिर मुझे लगा कि मुझे कोचिंग लाइन में आना चाहिए तो मैं कोचिंग लाइन में आया। मैं कोचिंग के साथ साथ मैं जब दिल्ली 18-19 में हम विजय हज़ारे ट्रॉफी फाइनल खेले हैं तो मैं नेट्स में बॉल डालता हूँ, मैं अपनी ट्रेनिंग करता हूँ, तो कहीं ना कहीं मेरी फिटनेस बरकरार थी और मैं कंटिन्यूस बॉल डाल रहा था। और ऑफिस के लिए मैं इनकम टैक्स में हूँ, तो ऑफिस के लिए कंटिन्यूस क्रिकेट खेल रहा था। और अभी हमारे दिल्ली में एक टूर्नामेंट हो रहा था, उसी में मैं भाग ले रहा था। टूर्नामेंट से पहले कहीं ना कहीं मेरी प्रैक्टिस हो जाएगी।
नहीं, वो तो पता है कि आपको देख के तो नहीं लगता है आप रिटायर हो चुके हैं, अभी भी वही वही इंटेंसिटी दिखने को मिलता है। लेकिन और एक चीज़ ये भी है कि जब आप एक बार सोच सोचने के बात अलग है, लेकिन एक बार आप मैदान में उतर जाते हैं, डिमांड्स होते हैं, क्राउड के डिमांड्स होते हैं, फ्रेंचाइज के डिमांड्स होते हैं, टीम का एक डिमांड होता है कि एक की बॉलर के हिसाब से आपको डिलीवर करना पड़ेगा ऑन दैट गिवन डे, तो उसका स्ट्रेस वैसे ही रहता है जैसे पहले था जब प्लानिंग के तहत आप आईपीएल में हो, इंटरनेशनल क्रिकेट में हो उतरते थे या डोमेस्टिक क्रिकेट में उतरते थे, या अभी बस एंजॉयमेंट है, ये उतना नहीं है कि उतने इंटेंसिटी नहीं है, बस एंजॉय करना है, we want to go and enjoy our game, वो वाला माइंडसेट है।
हाँ, एंजॉय आप अपनी परफॉर्मेंस को लेके कर सकते हो। जब मैं पहला फर्स्ट क्लास मैचेस खेला था तब भी उतना ही प्रेस, प्रेशर था, जब मैं आईपीएल खेला तब भी, भी उतना ही प्रेशर था, जब मैं इंडिया के लिए खेला उतना ही प्रेशर था। और जब मेरा पहला मैच था, हम कलकत्ता में अभी इंडिया महाराजा के लिए भी हम चयनित हुए थे, उसके बाद हम लखनऊ गए। लखनऊ में पहले मैच में मैं टीम में था, पर उसमें अंदर बाहर अंदर बाहर, क्योंकि सबका रोल है इसमें, तो उसमें बैट्समैन इन करा क्योंकि हमारे जल्दी बैट्समैन आउट हो गए थे, तो प्रेशर था। कोचेस कह रहे हैं आप इन हो तो प्रेशर है, आप आउट हो तो मैं रिलैक्स हूँ, तो रहता है। पर जब आप ग्राउंड में अंदर चले जाते हैं, आपकी फीलिंग वही वो पुरानी मेमोरी वापस आती है, तो वो फील होता है। प्रेशर हर किसी प्लेयर के प्लेयर को होता है, पर अगर आपको प्रेशर हैंडल हो गया तो परफॉर्मेंस होगी, अगर प्रेशर हैंडल नहीं होगा तो परफॉर्मेंस नहीं होगी। पर ये अच्छा फॉर्मेट है, बड़ा वही प्रेशर है जो हम आईपीएल में फील करते हैं, वही प्रेशर है जो अब एलएलसीटी में हम आ, फील कर रहे हैं।
जैसे कि हमने ओमान में जो इसका पहला सीज़न हुआ था उसमें ऐसे फ्रेंचाइज बेस्ड वो नहीं था, डिवीज़न कुछ अलग तरीके से किया गया था, इंडिया, एशिया और वर्ल्ड जायंट्स के हिसाब से ऐसे किया गया था। अब इसको फ्रेंचाइज बेस्ड बना दिया गया है और फ्रेंचाइज में जैसे मैंने बोला कि चैलेंजेस भी अपना दूसरा होता है, उसमें डिमांड्स भी अपने दूसरे होते हैं, तो फ़र्क क्या कुछ है, मतलब आपको कैसा, आपके नज़रिए से उस फ़र्क को हम जानना चाहेंगे कि उस तरीके का फॉर्मेट और इस तरीके का ये जो फॉर्मेट इस बार किया गया।
हाँ, ओमान में मैंने नहीं खेला क्रिकेट, पर मैं अगर कंपेयर आईपीएल से करूँगा, क्योंकि उम्र दराज सब साथ के ही प्लेयर हैं, जो आईपीएल में साथ में खेल रहे थे वही लेजेंड लीग में खेल रहे हैं और सारे लेजेंड्स हैं। आप किसी भी नाम को उठा के देखेंगे तो हर टीम में आपको आठ दस प्लेयर लेजेंड्स ही दिखेंगे और जो प्लेइंग इलेवन भी कर रहे हैं। तो मैं मैं बस ये कहना चाहूँगा कि बहुत ही आ, अच्छा टूर्नामेंट है, जो लोगों को इजी लग रहा हो, इतना इजी नहीं है, पूरा प्रेशर है और अच्छी क्रिकेट हो रही है।
और कॉम्पिटिटिवनेस भी है कि आप जीतना है, हमें जीतने के लिए हम जा रहे हैं।
बिल्कुल, अभी आप, आप कल का मैच देख लीजिए, आप लास्ट तक मैच चला है, लास्ट ओवर तक मैच चला है। हमारा, हमारे जितने भी तीनों मैच हुए हैं, एक बारिश की वजह से दिल्ली में नहीं हो पाया, तीनों मैच लास्ट तक गए हैं। तो खूब इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि पता ही नहीं चल रहा है कि लास्ट ओवर तक क्या होगा, हम जीतेंगे हम हारेंगे, बस यही है, हम अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं, गुड पॉइंट्स ले रहे हैं।
एक एक मिक्सचर हमें देखने को मिल रहा है, जैसे कि प्लेयर्स इसमें जैक्स कैलिस के रेंज के भी हैं, मुथैया मुरलीधरन के रेंज के भी हैं, और आप, आप अभी, अभी अभी रिटायरमेंट अनाउंस किए हैं, ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है। आपने जैसे बोला कि फिजिकली भी आप उतने फिट हैं और उसी पेस में आप बॉलिंग भी कर रहे हैं, कर सकते हैं, लेकिन जो प्लेयर थोड़े ज़्यादा उनको उम्र हो गया है, थोड़ा ज़्यादा दिन उनका दूरियाँ क्रिकेट से हो गया है, कैसे फिर एडजस्टमेंट होता है टीम के अंदर?
आ, मुथिया, मुथिया सर के, मुरलीधरन सर के लिए अगर मैं बात करना चाहूँगा क्योंकि उनके साथ मैं खेल रहा हूँ, बज्जू के मैं साथ खेल रहा हूँ, उनको इतनी नॉलेज है, वो लेजेंड्स हैं, तो अपने एक्सपीरियंस को, अब बज्जू पा को देखोगे तो वो पूरे मतलब ऐसे लग रहा है कि यंग लड़के जो हमारी टीम में पैंतीस छत्तीस साल के हैं और वो चालीस प्लस हैं, उनसे भी आगे हैं। तो क्रिकेट कभी ख़त्म नहीं होती। मुरलीधरन सर फिफ्टी प्लस हैं, वो भी अपनी उनकी स्किल्स देख लीजिए आप, और वो प्रॉपर जिम जा रहे हैं, अपना मोटिवेशन है, मोटिवेशन है क्रिकेट। तो वो, वो चीज़ें आती हैं जब आप प्लेइंग डेज में, जब आप देश के लिए खेल रहे थे या फ्रेंचाइजी के लिए क्रिकेट खेल रहे थे आईपीएल में, तो वही माइंडसेट है। ऐसा कुछ नहीं है कि फिफ्टी सिर्फ ये नंबर है। अगर आप वापसी कर रहे हो तो फिर वापसी आप निखार होती चली जाएगी। अभी जैसे ये लीग है बड़े लेवल पे हो रही है, तो अगली साल लड़के और मेहनत करके आएंगे जो चालीस के आसपास हैं, तो मज़ा आएगा। अभी लीग जैसे जैसे आगे बढ़ रही है तो मज़ा आएगा।
Parvinder Awana, हमने देखा है कि आप जब बॉलिंग करते थे, जो इंडिया भी खेला तब भी, तो हर एक गेंद के पीछे एक सोच होता था, मतलब डिसीव करना है, एक प्लान के तहत बैट्समैन को आउट करना है। क्या वो सोच अभी भी है इस एलएलसी में जब आप बॉलिंग करने जाते हैं, हर एक गेंद में सोचना, एक प्लानिंग के तहत आउट करना, या नहीं उतना सोच नहीं होता?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर आप बगैर सोच के बॉल डालोगे तो रन पड़ेंगे या बॉल अच्छा नहीं होगा, प्रेशर आपके ऊपर आ जाएगा। या तो मूवमेंट चेंज होती रहती है विकेट के हिसाब से, बैट्समैन के हिसाब से, कंडीशन क्या है उसके हिसाब से हिसाब से आपको अपने प्रोग्राम बनाने पड़ेंगे। उसके हिसाब से आप नया बॉल डाल रहे हो तो अलग तरीके से डालना पड़ेगा कि दो ही प्लेयर अंदर होंगे सर्कल में, आप बीच में बॉल डाल रहे हैं मिडिल ओवर्स में, तो वहाँ पर आपको अलग तरीके की सोच से बॉल डालना पड़ेगा। और आप स्लॉग में बॉलिंग कर रहे हैं तो उसको अलग माइंडसेट से बॉल डालना पड़ेगा। तो ये आपको सोचना है कि इस कंडीशन में किस तरीके से बॉल डाली जाएगी, तो ये तो सोच करनी ही पड़ेगी, उसकी फिर प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी आपको। यॉर्कर, आपको slower one, slower bouncer, length से स्विंग कराना, तो ये चीज़ें आनी चाहिए। अगर कुछ भी नहीं तो आपको कम से कम लेंथ पे डालनी आनी चाहिए बॉल, कि जो आप करना चाह रहे हो वो चीज़ हो रही है या नहीं हो रही है।
वो इम्पोर्टेंट।
ग्राउंड के बारे में, उड़ीसा के बारे में जानना चाहूँगा। उड़ीसा के साथ आपका रिश्ता और कटक के साथ बारवाटी स्टेडियम के साथ जो रिश्ता, तो वो तो पिछले दिनों आपने काफ़ी मैचेस यहाँ पे खेला भी है, आईपीएल के लिए भी खेला है, लेकिन वो रिश्ते के बारे में जानना चाहूँगा, खास करके कल के मैच के बाद फील्ड के बारे में और पिचेस के बारे में, जो पिच कल यूज़ हुआ था, जो टर्फ, उसके बारे में।
मैं कॉन्ग्रेचुलेसन करना चाहूँगा कि उड़ीसा सरकार को और जो भी यहाँ की एसोसिएशन है उड़ीसा की, पिछले कई दिनों से यहाँ पर वर्षा हो रही थी, बारिश हो रही थी, उसके बावजूद भी, क्योंकि हम जहाँ पर रुके हुए हैं bhubaneswar, वहाँ पर बारिश लगातार हो रही थी और उड़ीसा में भी शायद बारिश हुई है, उसके बावजूद भी आपने मैच स्टार्ट किया और पूरे 20 ओवर हुए। थैंक यू सो मच, क्योंकि दिल्ली में हम बारिश हुई थी तो वहाँ पर मैच नहीं हो पाया था हमारा, और कल हमारा मैच हुआ और हम जीते, तो हम अभी पॉजिटिव हैं।
और फील्ड के बारे में आपका पिछला जो रिश्ता था, कितने कब कित...
हाँ, हम 2014 में आईपीएल के लिए मैं किंग्स इलेवन पंजाब के लिए यहाँ पर खेला था, तो मैं पहले दो यूएई में मैचेस खेला था, फिर उसके बाद मेरे को मैचेस नहीं मिले थे। फिर यहाँ पर हम केकेआर के साथ मैचेस खेले, मैच खेले, तो उसमें मेरा दोबारा से मैं खेलने का मौका मिला और एक ही आउट करा था, वो शायद मैंने ही, मैंने ही आउट किया था, तो काफ़ी अच्छा रहा अनुभव। उसके बाद हम फाइनल में भी पहुँचे आईपीएल 2014 में किंग्स इलेवन पंजाब।
और टोटल अभी तक का जो अनुभव हुआ है, आपने बोला कि एक मैच तो आपका शायद नहीं हो पाया बारिश की वजह से, अभी तक का जो सफ़र है टीम का, कैसे देख रहे हैं और टाइटल के लिए कितने उम्मीदें हैं अभी आपके?
अच्छी क्रिकेट खेलने को देख रहे हैं हम। अभी हम तीसरे नंबर पे हमारी टीमें हैं, हर टीमों के दो-दो मैचेस बचे हुए हैं, तो कोशिश करेंगे अच्छी क्रिकेट खेलेंगे, जो गलतियां की हैं दोबारा नहीं दोहराएंगे। और हमारे जो बैट्समैन रन नहीं बन रहे थे, हमारे बैट्समैनों ने रन काफ़ी 175 के आसपास रन किया है पिछले इस मैच में, और बॉलिंग हमारी अच्छी हो रही है। आ, कॉन्फिडेंट है, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं है, बस जो उस टाइम सिचुएशन होगी उसके हिसाब से हम बॉल डालेंगे और अच्छी क्रिकेट खेलेंगे।
और अंतिम सवाल कि एलएलसी को लेके आप फ्यूचर क्या देख रहे हैं, खास करके इस तरीके की जो लीग्स अभी सामने आ रहे हैं, खास करके लीजेंड्स लीग क्रिकेट, फ्यूचर क्या देख रहे हैं, और ख़ास करके उन प्लेयरों के लिए जो लोग रिटायरमेंट अनाउंस कर रहे हैं, उसके इर्द गिर्द हैं, उनके लिए ये कितना अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है और आगे चल के कर सकता है आपको लगता है?
हाँ, इस लीग के जो भी संयोजक हैं और जिन्होंने ये लीग बनाई है, उनको मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा कि हम जैसे प्लेयर जिनका क्रिकेट कैरियर ख़त्म हो गया था, एक दोबारा से हमारे जीवन में एक प्रेरणा कह सकते हैं या फिर आप एक उत्साह, उत्साह भराया है कि हमारी 4-5 साल और क्रिकेट बढ़ जाएगी। तो ये बहुत अच्छी पहल है और मैं सैल्यूट करना चाहूँगा उन सभी लोगों को जो इस लीग के पीछे हैं। और जो रिटायरमेंट प्लेयर हो जाता है उनके बाद, जब मैंने रिटायरमेंट ली थी 2018 में, तो मैं एक हफ्ते तक अपने आप को संभाल नहीं पाया था, क्योंकि आपने हमेशा क्रिकेट खेली है और आप जब क्रिकेट से क्रिकेट से आप दूर हो जाते हो, आप हो नहीं सकते। फ़र्क होता है, हर किसी प्लेयर के साथ होता है कि आप 10 साल मैं दिल्ली के लिए खेला, उससे पहले मैं 2000 से अकेडमी स्टार्ट की थी और 2018 तक, वो मेरे 18 वर्ष बहुत ही आ, अच्छे थे, वो हमेशा याद रहते हैं। हर किसी के साथ ही ऐसा होता होगा, मेरे साथ तो ये ऐसी फील हुई थी। फिर मैं धीरे धीरे संभला और मेरे को दिल्ली में काम मिला बॉलिंग कोच के रूप में, सीएसी के रूप में। अभी मैं पिछले साल भी बॉलिंग कोच था, तो मैं क्रिकेट के साथ जुड़ा हुआ था। तो जो मैं नहीं कर पा रहा था, मैं अपने बच्चों से, जो लड़के थे उनको मैं बता रहा था फिटनेस के बारे में कितनी इंपॉर्टेंट है फास्ट बॉलर के लिए। तो हमेशा अगर आप ग्राउंड पे हो तो आप जवान हो।
तो बहुत शुक्रिया परविंदर आपके समय के लिए और हमारे साथ बातचीत करने के लिए, और हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छा खेलें आगे भी चल के और टाइटल के बहुत करीब जाए और जीते भी उसको। बहुत बहुत शुक्रिया।
थैंक यू। मैं उड़ीसा चैनल न्यूज़ वालों को बड़ा धन्यवाद कहना चाहूँगा कि ये अभी तक मैंने किसी के साथ शेयर नहीं किया था, जो अपनी फीलिंग थी आपके साथ शेयर की, आपके द्वारा आपके दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
Thank you. हम भी खुशनसीब है कि आपने हमारे साथ शेयर किया। तो ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣ ଦେଖୁଥିଲେ Parvinder Awana ଆମ ସହିତ ସେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ। ଆମେ ଆଶା କରିବା ଯେ ଏ ଯେଉଁ ଲିଗ୍ର ଯେଉଁ କନସେପ୍ଟ ଆସିଛି, ଏ ଲିଗ୍ ଏମିତି ଚାଲୁ ଏବଂ ଆମେ ଆମର ଯେଉଁ ପୂର୍ବ ହିରୋମାନେ ରହିଥିଲେ, ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଦେଖି ଚାଲିଥିଲେ, ସେମାନଙ୍କୁ ଆମକୁ ଦେଖିବାର, ସେମାନଙ୍କର ପୁଣି ସେ ସଟ୍କୁ, ସେ ବୋଲିଂକୁ ଦେଖିବାର ଆମକୁ ପୁଣି ମୌକା ମିଳୁ।